नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं दो ऐसी कंपनियों के बारे में जिन्होंने stock split अनाउंसमेंट किया है और उसकी रिकॉर्ड डेट रखी है 29 अक्टूबर 2021। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक्स डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है स्टॉक को बाय करने की, करंट स्टॉक की प्राइस क्या चल रही है और देखेंगे कुछ फाइनेंशियल्स जो आपको हेल्प करेंगे इस स्टॉक को बाय करने में कि आपको इस स्टॉक को बाय करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और स्टार्ट करते हैं पहले स्टॉक से। तो जो पहला स्टॉक है वो है R and B denims limited. तो यहाँ पर कंपनी ने वन रेस टू फाइव का stock split अनाउंसमेंट किया है, यानी कि दस रुपए की फेस वैल्यू कंपनी दो रुपए की फेस वैल्यू में स्प्लिट करने जा रही है। तो अगर करंट में अभी बात करें तो जो फेस वैल्यू है वो दस रुपए की है, जिसको कंपनी दो रुपए कर देगी, तो इस तरह से stock split हो जाएगा वन रेस टू फाइव का। यानी कि अगर आपके पास सौ शेयर है तो कंपनी उस सौ शेयर को स्प्लिट करके पाँच सौ शेयर बना देगी, यानी सौ शेयर के आपके हो जाएंगे पाँच सौ शेयर। बात करते हैं करंट स्टॉक की प्राइस की, तो 159 करंट स्टॉक की प्राइस चल रही है। कंपनी ने रिकॉर्ड डेट रखी है 29 अक्टूबर 2021 की। तो इस तरह से अगर बात करें तो यहाँ एक्स डेट हो जाएगी 28 अक्टूबर 2021 की और इस स्टॉक को आपको बाय करना है 27 अक्टूबर 2021 या फिर उससे पहले। अगर आप एक एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं तो आपको इस स्टॉक को होल्ड करना है एटलीस्ट एक्स डेट के दिन तक। एक्स डेट या एक्स डेट के बाद अगर आप इसको सेल करते हैं तो आपको stock split मिलेगा, लेकिन याद रखिएगा एक्स डेट के दिन स्टॉक की जो प्राइस होती है वो एडजस्ट हो जाती है उसी रेशो में जिस रेशो में stock split अनाउंसमेंट होता है। यानी कि अगर 27 तारीख तक ये स्टॉक दो सौ रुपये पे क्लोज होता है तो होगा क्या कि 200 डिवाइड बाई 5, तो आपका ये स्टॉक जो होगा वो 40 रुपीज पे ओपन होगा। ठीक है, तो इस बात का खास तौर पे ध्यान रखिएगा। अब ये करती क्या है कंपनी, तो बेसिकली जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, और डेनिम की जीन्स तो आपने बहुत सारी पहनी होगी, तो बेसिकली are and B denims जो है वो क्या करती है कि डेनिम टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चरर करती है और उसकी सेल करती है। तो यहाँ पर आपको फोटो में नजर आ रहा है कि किस तरह के प्रोडक्ट ये सेल करती है। बात कर लेते हैं अगर इसके मार्केट कैप की, तो यहाँ पर 222 करोड़ का मार्केट कैप है। करंट स्टॉक के प्राइस 159 है। बुक वैल्यू देखोगे तो आप 30.8 की है। यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक का पी है 13.9 का, जबकि इंडस्ट्री का पी है 11 का, यानी अपने इंडस्ट्री पी से तो हाई पी पे ट्रेड कर रहा है। बात करें रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की, तो 18.5% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। रिटर्न ऑन इक्विटी 21.3% का है, जबकि ऑपरेटिंग मार्जिन 14.6% के हैं। यहीं पर अगर आप देखते हैं रिजर्व्स, तो कंपनी के पास 29.1 करोड़ का रिजर्व्स पड़ा हुआ है। फ्री कैश फ्लो भी है कंपनी के पास 4.75 करोड़ का। प्रोमोटर की होल्डिंग अच्छी खासी है, 73.8% की प्रोमोटर की होल्डिंग है। कोई भी शेयर कंपनी ने गिरवी नहीं रख रखा है, यह काफी अच्छा साइन है। बात करें अगर डेट की, तो कर्ज पहले 69.9 करोड़ का था, जो कि घटकर कंपनी का 68 करोड़ हो गया है। तो नो डाउट कंपनी पे कर्ज अच्छा खासा है, 1.58 डेट टू इक्विटी रेशियो है। बात कर लेते हैं अगर यहाँ पर रेवेन्यू वर्सेस प्रॉफिट के ग्राफ की, तो आप देख सकते हैं सारी की सारी वैल्यू करोड़ में है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 2018 से 2019 में और 2020 में, 2020 तक रेवेन्यू जो है वो कंटिन्यूअस बढ़ रहा था, 2021 में डाउनफॉल आया है, दो करोड़ से जो रेवेन्यू है वो 183 करोड़ पे पहुंच गया है। बात करें अगर प्रॉफिट की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले लगभग पौने छः करोड़ का प्रॉफिट था, फिर 3.87 करोड़ का, फिर 3.30 का, यहाँ पर बढ़ के प्रॉफिट जो हो गया वो 8.29 करोड़ हो गया है। यानी कि रेवेन्यू तो घटा है लेकिन प्रॉफिट जो है वो कंपनी का बढ़ा है। अब बात कर लेते हैं स्टॉक के अंदर वॉल्यूम की कि स्टॉक के अंदर वॉल्यूम कितना रहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने पाँच साल का ग्राफ ओपन किया और पाँच साल के ग्राफ में अगर आप एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखेंगे तो पहले तो इसमें कुछ वॉल्यूम हुआ करता था जब ये सोलह सत्रह का स्टॉक हुआ करता था, लेकिन यहाँ पर देखिए कि इससे ज़्यादा कभी ऊपर गया ही नहीं है, तीस, चौंतीस, पैंतीस, चौवालीस, पैंतालीस, और यहाँ पर बीच में जो है स्टॉक में वॉल्यूम बहुत कम था। यहाँ पर आप देखिए कि अगर मैं 2019 की बात करूँ तो 200, 400, 80, 100, 50, तो इस तरह का वॉल्यूम यहाँ पर स्टॉक में दिखाई दे रहा था। लेकिन अभी क्या हुआ है कि अगर मैं पिछले एक साल में बात करूँ तो आप देखिए इस एक साल में कंटिन्यूअसली स्टॉक में उनतीस रुपए से रैली आई है, जो कि अभी जो है एक सौ अट्ठावन के आसपास पहुंचा है और अच्छी खासी जो है यहाँ पर वॉल्यूम भी दिखाई दिया है। तो अब बात कर लेते हैं हमारे दूसरे स्टॉक की। जो दूसरा स्टॉक है वो है इंडो नेशनल लिमिटेड। यहाँ पर कंपनी ने वन रेस टू टू का stock split अनाउंसमेंट किया है, यानी कि दस रुपए की फेस वैल्यू कंपनी पांच रुपए की फेस वैल्यू में स्प्लिट करने जा रही है। यानी कि अगर आपके पास सौ शेयर हैं तो आपके पास टोटल हो जाएंगे दो सौ शेयर, यानी कि सौ शेयर के अगेंस्ट में आपको दो सौ शेयर मिलेंगे। बात करें करंट स्टॉक की प्राइस की तो एक हज़ार पच्चीस इसकी करंट स्टॉक की प्राइस चल रही है। रिकॉर्डेड कंपनी ने उनतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस की रखी है। इस तरह से एक्स डेट हो जाएगी अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस। तो इस स्टॉक को भी आपको बाय करना सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस या फिर उससे पहले। अगर आप इस स्टॉक को सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस या उससे पहले बाय करते हैं तो आप stock split के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप एक्स डेट के दिन बात करते हैं तो आपको ये stock split नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, एक्स डेट के दिन आप सेल कर सकते हैं, रिकॉर्ड डेट के दिन सेल कर सकते हैं, उसके बाद में भी सेल कर सकते हैं। लेकिन इस बात का खासतौर पर ध्यान रखिएगा कि stock split में जब भी होता है तो क्या होता है कि एक्स डेट के दिन जो प्राइस है वो एडजस्ट हो जाती है उसी रेशो में जिस रेशो में कंपनी stock split अनाउंसमेंट करती है। अब बात कर लेते हैं कि कंपनी करती क्या है। तो जैसा कि आपको पता है कि बेसिकली जो इंडो नेशनल लिमिटेड है वो बेसिकली निप्पो इसका ब्रांड है और यहाँ पर बैटरी, टॉर्च और आपने देखा होगा जो रैकेट आते हैं मच्छर मारने वाले, वो सारे के सारे इनके प्रोडक्ट्स हैं। तो यहाँ पर ये सारे प्रोडक्ट्स आपको स्क्रीन में दिए हुए हैं। तो ये कंपनी बनाती है, तो ब्रांड तो बड़ा है, लेकिन अब देखते हैं कि आगे इसके जो फंडामेंटल्स हैं वो कैसे हैं। तो यहाँ पर देखेंगे मार्केट कैप जो है वो 385 करोड़ का है, स्टॉक का पी 12.7 है, इंडस्ट्री का पी 11.9 है, तो लगभग बराबर के आसपास है। 18.1% रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, रिटर्न ऑन इक्विटी 13.4% है, ऑपरेटिंग मार्जिन 10.3% है। तो बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव रेशियोज तो नहीं दिखाई देते, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो छह सौ पैंतालीस रुपए की बुक वैल्यू है, एक हज़ार पच्चीस का स्टॉक चल रहा है। बात करें प्रोमोटर की होल्डिंग की तो 65.4% प्रोमोटर की होल्डिंग है और इस प्रोमोटर की 65.4% में से 3.67% जो है वो प्लेज कर रखा है, यानी गिरवी रख रखा है। रिजर्व्स पे बात करें तो टू थर्टी एट करोड़ का रिजर्व्स है, फ्री कैश फ्लो 3.62 करोड़ का है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डेट जो था वो 121 करोड़ था, जो कि बढ़ के अब 123 करोड़ हो गया है, यानी डेट टू इक्विटी रेशियो कितना है 0.51। अब बात कर लेते हैं कि रेवेन्यू वर्सेस प्रॉफिट का ग्राफ, तो सारी की सारी वैल्यू करोड़ में है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कंटिन्यूअस इनका जो रेवेन्यू है वो बढ़ रहा है। और इसके साथ साथ प्रॉफिट की बात करें तो 2018-2019 में तो प्रॉफिट लगभग सब सेम सा था, 22 करोड़ से 18 करोड़, लेकिन 2020 में बहुत ज़्यादा गिरावट आई, 1.39 करोड़ हुआ और उसके बाद वापस से 2021 में 30.38 करोड़ है। तो अब देख लेते हैं कि इस स्टॉक में भी वॉल्यूम कितना रहता है। तो दोस्तों ये ग्राफ है इंडो नेशनल लिमिटेड का। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले जो स्टॉक में वॉल्यूम भी कम था और स्टॉक जो है वो काफ़ी हाई वैल्यू पे ट्रेड कर रहा था नौ सौ हज़ार रुपये के आसपास, और उसके बाद ये डाउन होता होता अगर आप देखेंगे तो अगस्त में चार सौ रुपये तक आ गया था और उसके बाद ये और भी डाउन हुआ था। तो यहाँ पर देखते हैं कि चार सौ पाँच सौ रुपये के अराउंड ये ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद वापस से रैली आई 2020 में और ये स्टॉक वापस से अब जब ट्रेड कर रहा है तो 1024 के आसपास ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर मैं एक साल का ग्राफ भी प्लॉट कर देता हूँ तो आपको पता लग जाएगा कि 530 रुपये से स्टॉक जो है वो 1024 के ऊपर ऊपर हो गया है। तो दोस्तों आपके क्या ख्याल हैं इन दोनों स्टॉक्स के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो कमेंट सेक्शन में आप सभी का इंतजार रहेगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।